अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये जो वीडियो है ये Urdu For Beginners यानी कि UFB का पार्ट 33 है। जी हाँ, इसका पहला वाला जो पार्ट था यानी कि पार्ट 32, उसमें मैं लाइव आई थी। आप सभी लोग काफ़ी तादाद में लोग जुड़े हुए थे और काफ़ी आप लोगों का प्यार मिला, सपोर्ट मिला। जैसा कि मैं आप लोगों को बोली भी थी, बहुत दिनों पहले नोटिफिकेशन भी आउट कर दिया गया था कि बहुत जल्द मैं लाइव आने वाली हूँ पार्ट 32 में। और जब मैं पार्ट 32 में लाइव आई, काफ़ी संख्या में लोग जुड़े और जैसा कि मैं बोली थी कि सभी का नाम मैं उर्दू में लिखूंगी, सभी लोगों ने अपना अपना नाम कमेंट में, लाइव चैट में लिखा और मैं सभी लोगों का नाम उर्दू में लिखकर बताई। काफ़ी आप लोगों का सपोर्ट रहा। तो पिछला वाला जो पार्ट था यानी पार्ट 32 में, पार्ट 32 टू तक हम लोग ये यानी कि बत्तीसवां पार्ट तक हम लोग यहाँ तक सब कुछ सीख चुके हैं कि कैसे उर्दू में शब्दों को लिखा जाता है और कैसे पढ़ा जाता है। हर्फ को सबसे पहले मैं लिखना सिखाई, याद रखिएगा। जिस तरह इंग्लिश में अलिफ, इंग्लिश में बोल रहे हैं, हिंदी में जिस तरह क ख ग होता है यानी कि क ख ग घ, ये सब क्या है, इसको कहते हैं हम लोग अक्षर। क्या कहते हैं? अक्षर कहते हैं। और इंग्लिश में ए बी सी डी होता है, इंग्लिश में ए बी सी डी को क्या कहते हैं? लेटर कहते हैं। उसी तरह उर्दू में अलिफ बे पे होता है, तो अलिफ बे पे को क्या कहते हैं हम लोग? अलिफ से अलिफ से लेकर बड़ी तक जितने भी हैं लेटर, उसको उर्दू में हर्फ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हर्फ कहा जाता है। तो हर्फ को लिखना, सबसे पहले हर्फ को मैं पढ़ना बताई थी, अलिफ बे पे, अलिफ से लेकर बड़ी ए तक। उसके बाद से लिखना बताई, पार्ट वन से मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। उसके बाद से कैसे हर्फ को जोड़ा जाता है, जोड़ना बताई, और फिर हर्फ को जोड़कर कैसे शब्द क्रिएट किया जाता है, शब्द तैयार किया जाता है, कैसे शब्द यानी कि लफ्ज़ को बनाया जाता है, वो मैं आप लोगों को बताई। याद रखिएगा, लफ्ज़ को, लफ्ज़ जो है ना, हिंदी में एक से ज़्यादा अक्षर मिलकर शब्द बनाते हैं। जैसे कि मैं बोल दी कलम, तो कलम में तीन अक्षर है ना, क ल म, तीन अक्षर से मिलकर बना हुआ ये एक शब्द हो गया। हिंदी में क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। इंग्लिश में लेटर होता है पेन, पी ई एन, तीन इसमें लेटर है। पेन क्या हो गया? पेन ये एक वर्ड हो गया जो कि तीन लेटर से बनकर ये तैयार हुआ है। इसी तरह वर्ड या फिर शब्द को उर्दू में कहा जाता है लफ्ज़। याद रखना है, हर्फ, लफ्ज़ और जुमला तीनों याद रखना ज़रूरी होता है। तो वर्ड को उर्दू में क्या कहते हैं? लफ्ज़ कहते हैं। जैसे कि कलम में लिखूं उर्दू में तो इस तरह लिखा जाएगा कलम, तो ये कलम काफ लाम और मीम है, तीन हर्फ है इसमें, तीन हर्फ से बना हुआ एक लफ्ज़ हो गया। तो इस तरह उर्दू में लफ्ज़ कहा जाता है, हिंदी में शब्द कहा जाता है और इंग्लिश में वर्ड कहा जाता है। जिस तरह एक से ज़्यादा अक्षर से मिलकर शब्द बनता है और इंग्लिश में एक से ज़्यादा लेटर से मिलकर वर्ड बनता है और उर्दू में एक से ज़्यादा हर्फ से मिलकर लफ्ज़ बनता है, बिल्कुल उसी तरह एक से ज़्यादा शब्द या फिर एक से ज़्यादा वर्ड मिलकर एक सेंटेंस बनता है। जी हाँ, वाक्य। एक से ज़्यादा शब्द, जैसे कि मैं कलम से लिख रही हूँ, तो मैं कलम से लिख रही हूँ, इसमें पांच शब्द हैं। कितने शब्द हैं? पांच शब्द। तो मैं कलम से लिख रही हूँ, ये एक वाक्य है, इसको क्या कहेंगे? वाक्य, जो पांच शब्दों से मिलकर बना हुआ है। बिल्कुल उसी तरह word, I am writing with a pen, मैं कलम से लिख रही हूँ।
तो ये भी एक क्या हो जाएगा, सेंटेंस हो जाएगा। I am writing, मैं लिख रही हूँ, ठीक है। तो I am writing, इसमें तीन वर्ड हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, इंग्लिश में सेंटेंस बोलेंगे। बिल्कुल उसी तरह उर्दू में होता है, सेंटेंस को क्या कहते हैं उर्दू में, जुमला कहा जाता है। मैं कलम से लिख रही हूँ, अगर इसको उर्दू में लिख दिया जाए तो उर्दू में इस सेंटेंस को, इस वाक्य को क्या कहा जाएगा, जुमला कहा जाएगा, ठीक है। तो हर्फ लेटर को कहते हैं, लफ्ज़ वर्ड को कहते हैं। याद रखिएगा, उर्दू में हर्फ किसको कहा जाता है, लेटर यानी कि अक्षर को। उर्दू में लफ्ज़ किसको कहा जाता है, शब्द यानी कि वर्ड को। और जुमला किसको कहा जाता है उर्दू में, तो सेंटेंस यानी कि वाक्य को, ठीक है। इतना याद रखना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम लोग हर्फ पढ़ना लिखना सीखे, उसके बाद से जोड़ना सीखे। जोड़ना मैं आप लोगों को बता दी, और फिर जोड़ कर कैसे शब्द बनाया जाता है ये मैं आप लोगों को बता दी। और उसके साथ साथ अ आ छोटी बड़ी, मतलब अ से लेकर अह मात्रा तक दो तीन चार पाँच अक्षर से मिलकर बने शब्दों को लिखना और पढ़ना बता दी। यहाँ तक मतलब पार्ट थर्टी टू तक यानी कि बत्तीसवां पार्ट तक आप लोग ये सब कुछ जान चुके हैं और समझ चुके हैं, ठीक है। अब बात आती है वाक्य लिखने की, यानी कि सेंटेंस। आज के इस वीडियो में यानी कि पार्ट थर्टी टू से अब वाक्य लिखना स्टार्ट हो रहा है। अब आप लोग उर्दू में जानेंगे कि कैसे वाक्य को लिखा जाता है, यानी कि जुमले को लिखा जाता है, और कहीं पर भी कैसा भी जुमला लिखा हुआ है, क्योंकि जुमले से ही पैराग्राफ बनता है, उसी से कहानी बनता है, और उसी से हम जुमले के माध्यम से ही हम लोग एक दूसरे से बात करते हैं। अभी मैं आप लोगों को बोल रही हूँ ये क्या है, जुमला ही है, सेंटेंस ही है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्या सीखने वाले हैं, UFB का पार्ट 33 है, यानी कि Urdu For Beginners का पार्ट 33, तैंतीसवां पार्ट, जिसमें हम लोग उर्दू में जुमला लिखना सीखेंगे कि कैसे उर्दू में सेंटेंस यानी कि जुमला को लिखा जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए जितना ज़्यादा हो सके, और लाइक करना मत भूलिएगा। फटाफट वीडियो को लाइक करें जितना ज़्यादा हो सके, अपने छोटे बड़े भाई बहन जो भी उर्दू से मोहब्बत करते हैं उनके पास शेयर करें, और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग वीडियोज़ को दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करें। और चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ठीक है। So now without any delay let's go to start. देखिए जैसा कि मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, ये एक सेंटेंस यानी कि जुमला है। इस पर हम लोग सबसे पहले समझेंगे कि कैसे उर्दू में जुमला को लिखा जाता है, और उसके बाद से ये जो मैं सेंटेंस लिखी हूँ उसको धड़ाधड़ हम लोग बनाना स्टार्ट करेंगे, मतलब उर्दू में लिखना स्टार्ट करेंगे। देखिए सेंटेंस है मैं पढ़ता हूँ। इस जुमले में कितने लफ्ज़ हैं ज़रा देखिए। इस जुमले में तीन लफ्ज़ हैं, मैं पढ़ता हूँ। इसको अगर आप लोग को उर्दू में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, चलिए समझ लेते हैं। देखिए जुमले का जो सबसे पहला लफ्ज़ है ना उसको उठाइए। इसमें सबसे पहला लफ्ज़ कौन है, मैं। इसको सबसे पहले उर्दू में आप लोग लिखिए, कैसे लिखा जाएगा। इस शब्द का जो सबसे पहला अक्षर है वो है म। म को उर्दू में क्या कहते हैं? अब आप लोग बिगनर नहीं हैं, काफ़ी चीज़ों को आप लोग सीख चुके हैं, बहुत सारी चीज़ें को, ठीक है। अगर आप लोगों को शब्द लिखना आता है और शब्दों को पढ़ना आता है तो फिर ये जुमले लिखना और पढ़ना आप लोगों के लिए बाएं हाथ का खेल है। समझिए यहाँ पर माँ को उर्दू में कहा जाता है मीम, ठीक है। तो यहाँ पर मीम लिख दीजिए। चलिए मीम से माँ हो गया।
और यहाँ पर मीम में क्या है, ए की मात्रा है, यानी कि मैं है। तो किसी भी अक्षर को ए की मात्रा में बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मैं आप लोगों को बताई हूँ ना कि किसी भी अक्षर को ए की मात्रा में बदलने के लिए उस अक्षर के ऊपर ज़बर लगाकर उसमें बड़ी ए जोड़ देते हैं। तो मीम के ऊपर ज़बर लगाकर बड़ी ए जोड़ दिए तो ये मैं हो गया। लेकिन ध्यान दीजिए ये सिर्फ मैं मैं हो गया, लेकिन यहाँ पर मैं में ये क्या है, बिंदु वाला न है, यानी कि मैं, मैं नहीं मैं, यानी कि नाक से बोला जा रहा है मैं। ये जो बिंदु वाला नून है ना, बिंदु वाला न, इसके वजह से मैं बोला जा रहा है नाक से। मैं आप लोग बोल कर देखिएगा, लास्ट में क्या आता है, ये बिंदु वाला न आता है, ठीक है। तो इस बिंदु वाले न को उर्दू में हम लोग क्या कहते हैं, ये भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, नून ही कहते हैं। लेकिन याद रखिएगा इस बिंदु वाले न को जो उर्दू में नून कहेंगे ना, वो नून गुन्ना होगा। देखिए दो तरह का नून होता है, नून की कितनी किस्में होती है, नून के कितने टाइप, ये भी जान लीजिए। नून के दो टाइप होते हैं। एक नून ऐसा होता है जिस पर ये नुक्ता होता है, यानी कि नून में नुक्ता होता है, और एक नून ऐसा होता है जिसमें नुक्ता होता ही नहीं है। तो जिस नून में नुक्ता होता है उसको नून ज़ाहिरा कहते हैं या फिर नून माकूफ़ कहते हैं। और जिस नून में नुक्ता नहीं होता है, यानी कि बिंदु नहीं होता है बीच में, उस नून को हम लोग कहते हैं नून गुन्ना। क्या कहते हैं, नून गुन्ना। दोनों जो है ना, दोनों नून अलग अलग जगह पर यूज़ होता है। अब देखिए अभी आप लोगों को मैं लिखना है तो इसमें बिंदु वाला नून है, तो यहाँ पर नून गुन्ना का यूज़ करेंगे, यानी कि वैसा नून जिसके ऊपर बिंदु ना हो, नुक्ता ना हो, ठीक है। तो इस नून का यूज़ भी बहुत जगह होता है, जैसे कि आन हो गया, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप लोगों को समझा दे रही हूँ, अलिफ मद, अलिफ के ऊपर मद जुड़कर आ और नून से ना आन, तो यहाँ पर अलिफ के ऊपर मद और नून माकूफ आन पढ़ा जाएगा। लेकिन अगर यहीं पर देखा जाए तो मैं लिखना है, मैं में नून गुन्ना लगता है, या फिर अगर मैं बोलूँ कहाँ, काफ से का हो गया और हे में अलिफ जुड़कर हा और ये नून गुन्ना हो जाता है। कहाँ, कहाँ, कहाँ में चांद वाला ना होता है ना, तो उस चांद वाले ना के लिए भी या फिर ये बिंदु वाले ना के लिए भी हम लोग नून गुन्ना का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं में मीम के ऊपर ज़बर जोड़, मीम के ऊपर ज़बर लगाकर इसमें बड़ी ये जोड़ दिए तो ये तो मैं हो गया, और इस बिंदु वाले ना के लिए इसमें नून गुन्ना जोड़ना होगा, तब ये मैं हो जाएगा। अब इन तीनों को जोड़ दीजिए, जोड़ना तो आप लोग जानते हैं, मीम का आधा भाग उठा लीजिए ऐसे, ठीक है, और मीम के ऊपर तो ज़बर है लेकिन हम लोग लिखेंगे नहीं, ये आप लोग जानते हैं कि ज़बर ज़ेर पेश वगैरह नहीं लिखा जाता है। अब ये जो बड़ी ये है ये अपना शकल चेंज करके ऐसे हो जाएगी, तो मीम के ऊपर ज़बर और बड़ी ये जुड़कर मैं, और बस ये नून गुन्ना को ले जाकर इसमें चिपका दीजिए, तो ये हो गया मैं, मैं लिख दिया गया, बहुत आसान है। अब अगला शब्द लिखिए पढ़ता। पढ़ता को कैसे लिखेंगे, सबसे पहला पढ़ता में अक्षर है प, प को उर्दू में कहते हैं पे, देखिए शब्द लिखना जानते हैं, आसानी से आप लोग जुमले को लिख देंगे, बस शब्द की तरह लिखना है। प को उर्दू में पे कहते हैं और ढ यहाँ पर प ढ, ढ को उर्दू में क्या कहते हैं? देखिए रे से ड़ा होता है, मैं आप लोग को बताई हूँ ना, रे से ड़ा, और रे में एच यानी कि हे जोड़ देते हैं तो वो हो जाता है ढ। देखिए रे से ड़ा और इसी रे में एच यानी कि ये वाला हे जोड़ दिए तो ये हो गया ढ, तो पढ़ हो गया, पढ़ हो जाएगा मतलब जोड़ दिया जाएगा तो। और फिर ये ता है, ता को उर्दू में कहते हैं ते, और इसमें अली जोड़ देंगे तो ये ता हो जाएगा, अलिफ जोड़ देंगे तो। अब देखिए इन सबको जोड़कर यहाँ पर लिखती हूँ मैं, पे का आधा भाग उठा लेना है ऐसे, ठीक है, और इसी पे के आधे भाग में ये जो रे है इसको ऐसे जोड़ देना है और ये जो हे है यहीं पर आकर चिपक जाएगा, और ये ते का आधा भाग है ना, इसी हे के आधे भाग में ऐसे आकर चिपकेगा और ते में अलिफ जाकर ऐसे जुड़ जाएगा। तो देखिए पे से प और ये ड़ हो, ये ढ हो गया, प ढ और ते में अलिफ जुड़कर ता, तो प ढ ता, पढ़ता। तो मैं पढ़ता, अब क्या है, हूँ, क्या है, हूँ। अब देखिए यहाँ पर भी मीम के ऊपर क्या था, ये बिंदु था, और यहाँ पर हूँ में भी ऊपर चांद वाला बिंदु है, न, न है, तो फिर इसके लिए भी क्या करेंगे, चांद वाले, चांद वाला जो न है इसके लिए भी नून गुन्ना का ही आप लोग यूज़ करेंगे। चलिए देख लेते हैं। ह को उर्दू में कहते हैं हे, ठीक है, और यहाँ पर कौन सा वाला ऊ की मात्रा है, बड़ा वाला ऊ की मात्रा है, तो किसी भी अक्षर को बड़ा वाला ऊ की मात्रा में बदलने के लिए हम उस अक्षर के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ देते हैं, तो हे के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ दिए तो ये हु हो जाएगा, लेकिन ऊपर क्या है, चांद वाला न है, ठीक है, तो इसके लिए हम लोग नून गुन्ना का यूज़ करेंगे, ठीक है। हे के ऊपर पेश और वाव जुड़कर और इसमें नून गुन्ना जोड़ देंगे तो ये हु हो जाएगा। देखिए इन सबको जोड़िए, आप लोग जानते हैं कि हे जब किसी दूसरे अक्षर में जुड़ता है तो अपना शक्ल चेंज कर लेता है, तो इसका शक्ल चेंज करा दीजिए, ये हो गया हे, और इसी में वाव जोड़ दीजिए, हे के ऊपर पेश और वाव जुड़कर ये हो गया हु, और नून गुन्ना ले जाकर चिपका दीजिए तो हूँ, मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। अब देखिए हिंदी तो बाएँ से दाएँ लिखा जाता है, यानी कि बाएँ बाएँ हाथ की तरफ से दाएँ हाथ की तरफ लिखा जाता है, लेकिन उर्दू दाएं से बाएं लिखा जाता है। तो यहाँ पर मैं पढ़ता हूँ, मैं इस तरह लिखा जाएगा, पढ़ता इस तरह लिखा जाएगा, हूँ इस तरह लिखा जाएगा। तो अगर इसको सजा कर लिखना है तो आप लोग कैसे लिखेंगे, इसको लेकर आती हूँ इधर, मान लीजिए कि पेज है और हमेशा उर्दू को दाएं से बाएं लिखा जाता है, तो मैं को आप लोग दाएं की तरफ लिखेंगे ना, तो ये हो गया मैं, उसके बाद से पढ़ता लिखिए, ठीक है, यही वाला पढ़ता मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, ठीक है, पढ़ता हो गया, और ये वाला हूँ जो है ना यहाँ पर रख दे रही हूँ, तो ये हो गया हूँ, मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। ये बाएं से दाएं पढ़ा जाएगा उर्दू, और बाएं से दाएं बोल रही हूँ, दाएं से बाएं पढ़ा जाएगा उर्दू, लेकिन बाएं से दाएं हिंदी पढ़ा जाएगा। अब मैं इस बीच वाले को मिटा देती हूँ ताकि आप लोग को और अच्छे तरीके से समझ में आए। देखिए मैं इसको मिटा देती हूँ ना, तो देखिए ये हिंदी में लिखा हो गया सेंटेंस, ये जो वाक्य है ये हिंदी में लिखा गया है, इसको आप लोग बाएं से दाएं पढ़ेंगे। मैं पढ़ता हूँ, लेकिन जब हम लोग इसको उर्दू में ट्रांसलेट किए तो उर्दू लैंग्वेज में हम लोग हमेशा दाएं से बाएं की तरफ लिखते भी हैं और पढ़ते भी हैं। तो मैं पढ़ता हूँ, ये भले ही बाएं से दाएं की तरफ लिखा गया है, लेकिन उर्दू में दाएं से बाएं की तरफ लिखा जाएगा और पढ़ा भी जाएगा। तो देखिए मैं तो मैं, पढ़ता तो पढ़ता और हूँ तो हूँ, मैं पढ़ता हूँ, और हिंदी में इधर से, उर्दू में इधर से, ठीक है ना। तो मैं पढ़ता हूँ, इसको मैं यहाँ पर लिख दे रही हूँ, ठीक है, उसको मिटाकर। अब आप लोग तो नून गुन्ना और ये नून ज़ाहिरा समझ में आ ही गया होगा, इसको भी मैं मिटा देती हूँ और यहाँ पर डायरेक्ट लिख देती हूँ, इसी के ठीक बगल में, या फिर यहाँ पर लिख दे रही हूँ मैं पढ़ता हूँ, ठीक है, मैं पढ़ता हूँ। और अगर आप लोग को क्लियर नहीं दिखाई दे रहा होगा तो क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि साफ़ नहीं दिखाई दे रहा है। तो प्रॉब्लम यहाँ पर रहता है कि आप लोग के मोबाइल का क्वालिटी जो है ना वो लो रहता है। आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए। देखिए यूट्यूब ने बहुत सारे फीचर्स को दिया है, आप लोग उसका फ़ायदा उठाइए। अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग फास्ट भी कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा लग रहा है मैं कि बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग स्लो भी कर सकते हैं। वीडियो के कोने में थ्री डॉट आता है और क्लिक करेंगे तो वहीं पर आप लोग को सारा मतलब फीचर्स मिल जाएगा। वीडियो को, वीडियो की स्पीड बढ़ाने घटाने का, क्वालिटी बढ़ाने का, तो क्वालिटी बढ़ा लीजिए, चार सौ अस्सी पिक्सल नहीं तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखेंगे तो एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा, ठीक है। तो ये मैं पढ़ता हूँ लिख दिए आप लोग, देखिए कितना आसान है। इस सेंटेंस को, इस जुमले को उर्दू में आप लोग लिख दिए ना, कितना आसान है। अब इसी तरह ये जितने भी सेंटेंस है ना, ये जितने भी जुमले हैं, इनको भी उर्दू में लिखना है। अब जिस तरह मैं इसको तोड़ ताड़ कर बताई कि मैं को कैसे लिखा जाता है, मीम में ये जुड़कर मैं, और फिर नुगुन्ना मैं, और फिर पढ़ता हूँ प, फिर ढ और ता, पढ़ता, इस तरह मैं आप लोगों को नहीं बताऊँगी। अब यहाँ पर मैं डायरेक्ट जोड़ कर ही लिखूँगी, अलग अलग नहीं लिखूँगी, ठीक है। मैं पढ़ता हूँ, इसके जगह आप लोग मैं पढ़ती हूँ भी लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, बस पढ़ता की जगह ते में अलिफ जोड़कर ता की जगह ते के नीचे ज़ेर जोड़कर ये जोड़ दीजिए, छोटी ये, तो पढ़ती हो जाएगा। मैं लिख भी दे रही हूँ यहाँ पर, देखिए मैं उसी तरह रहेगा, बस ये पढ़ता की जगह ना, देखिए ये ते है ना, ते के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें छोटी ये जोड़ देंगे तो पढ़ती हो जाएगा। मैं पढ़ती और हूँ, मैं पढ़ती हूँ, तो ये मैं पढ़ता हूँ और ये मैं पढ़ती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। इसी तरह आप लोगों को लिखना है। अब चलिए इन सभी सेंटेंस को उर्दू में लिख लेते हैं। वह जाती है, जरा आप लोग खुद से वीडियो को पॉज करके लिखने की कोशिश करें उर्दू में, तभी आप लोगों को और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। देखिए वह जाती है, इस सेंटेंस में, इस जुमले में जो सबसे पहला शब्द है वो है वह। तो वह को कैसे लिखा जाता है उर्दू में? वह, ये जो शब्द है इसका पहला अक्षर देखिए वो है वह। तो वह को अब देखिए ये बाएं से दाएं लिखा गया है ना, और बाएं से दाएं पढ़ा जा रहा है, लेकिन उर्दू में दाएं से बाएं हम लोग लिखेंगे और दाएं से बाएं पढ़ेंगे भी, तो इसीलिए वह को उर्दू में वाव कहते हैं, तो इसीलिए मैं यहाँ पर लिख दे रही हूँ वाव, ताकि इधर से इधर जाएगा, ठीक है।
वह को उर्दू में क्या कहते हैं? वाव, तो वाव लिख दी। और फिर ह है, ह को उर्दू में क्या कहते हैं? हे कहते हैं, छोटी वाली है, ये लिख दिए। तो वह और ह, ये हो गया वह। नॉर्मल, कितना आसान है, कितना आसान है, कितना इजी। वह लिखा गया, वह हो गया वह। अब उसके बाद से क्या है? जाति। जाति को उर्दू में लिखिए। जा को उर्दू में क्या कहते हैं? जिम कहते हैं। फटाफट अब सोचते जाइए क्योंकि आप लोग शब्द शब्द लिखना जान चुके हैं और पढ़ना भी जान चुके हैं। जा को उर्दू में जिम कहते हैं और यहाँ पर क्या है? जा है, यानी कि जिम में अलिफ जोड़ना होगा, तो जिम में अलिफ जोड़कर तुरंत तैयार कर दीजिए जा, इस तरह जा, जिम में अलिफ जोड़कर हो गया जा। और उसके बाद से यहाँ पर क्या है? ती है। ता को उर्दू में ते कहते हैं और ती बनाने के लिए हम लोग क्या कहते हैं? ती बनाने के लिए देखिए बड़ी वाली ती है ना, तो इसके लिए हम लोग ते के नीचे ज़ेर लगाकर छोटी ये जोड़ देंगे, तो जा तो हो गया। अब ये देखिए ये ते हो गया और ते के नीचे ज़ेर लगा देंगे, लेकिन लिखेंगे नहीं हम लोग, मन में मानेंगे। और ये छोटी ये जोड़ दिए तो ते के नीचे ज़ेर और छोटी ये जुड़कर ती, तो जा ती। देखिए वह जाती, यहाँ तक आप लोग लिख दिए, कितना आसान है। और बस एक बार है लिख देना है, वह जाती है। तो ह को उर्दू में क्या कहते हैं? हे कहते हैं, ये वाली हे कहते हैं ना। अब है बनाने के लिए ए की मात्रा में बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं? ऊपर जबर लगाकर और बड़ी ये जोड़ देते हैं, तो इसके ऊपर भी जबर लगाकर बड़ी ये जोड़ देंगे। तो अभी जुड़ा कहाँ है? जोड़िए। जब हे किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो अपना शक्ल चेंज करके कैसा बना लेती है? अपना शक्ल इस तरह बना लेती है, ठीक है, बना ली ना। अब इसी हे के ऊपर ज़बर था तो ज़बर हम लोग लिखेंगे नहीं, बस ये जो बड़ी है इसमें जोड़े थे उसी को लाकर इस तरह जोड़ देना है, तो है हो गया। अब ये जो है ना, ये जो सिक्स की तरह बनाया जाता है, बड़े बड़े में सिक्स लिखते हैं ना मैथ में हम लोग सिक्स, उसी तरह इसी को छोटा कर दिया जाता है तो ये होता है। तो इसको क्या करना है, इसको यहाँ से मिटा देना है और ये जो आप लोग लिखे हैं इस तरह, बस इसको नीचे ला देना है तो है हो जाएगा बस, ठीक है। ये हे हो जा रहा था और इसी में बड़ी ये जोड़ दिए तो है, हे के ऊपर तो ज़बर है, हम लोग लिख नहीं रहे, मन में मान रहे, तो हे के ऊपर ज़बर और बड़ी ये जुड़कर ये हो गया है, तो वह जाती है। कितना आसानी से आप लोग उर्दू में लिख लिए एक सेंटेंस को। बस इसी तरह आप लोगों को दिमाग लगाना है और ये सभी सेंटेंस, ये सभी जुमले को आप लोग आसानी से उर्दू में लिख सकते हैं, ठीक है। तो वह जाती है उर्दू में लिख दिए, वह जाती है, आसान है। अब चलिए फटाफट हम लोग करते हैं। तुम खाते हो, तुम खाते हो, यहाँ पर क्या है? तू, तो को उर्दू में क्या कहते हैं? ते कहते हैं। और देखिए छोटा वाला ऊ है तो सिर्फ ऊपर पेश लगाना होगा, तो आप लोग सिर्फ आधा ते लिख दीजिए और ऊपर पेश लगाना है तो ऊपर हम लोग मन में मान ले रहे हैं पेश, क्योंकि लिखा तो जाता है नहीं, तो ते के ऊपर पेश हो गया तो तू हो गया। और म, म को उर्दू में कहते हैं मीम, तो मीम को यहाँ पर जोड़ दीजिए तो ये हो गया तुम। कितना आसान है, तुम हो गया, तुम लिखा गया। अब उसके बाद से खाते लिखना है। खाते ख को उर्दू में क्या कहते हैं? काफ से क और काफ में एच यानी कि हे जोड़ देते हैं तो ख हो जाता है, तो जोड़ दीजिए, ये हो गया ख। और यहाँ पर क्या है? खा, तो इसी ख में क्या जोड़ देंगे? अलिफ जोड़ देंगे, तो ये हो गया खा। और उसके बाद से क्या है? ते है, तो को उर्दू में ते कहते हैं और ते एक ही मात्रा में बदलने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसी पहले ते लिख दीजिए, ते का आधा भाग लिख दीजिए और उसके बाद से क्या करेंगे, यहाँ पर त में एक ही मात्रा है, तो आप लोग क्या करेंगे, इसी ते के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें बड़ी ये जोड़ देंगे। लेकिन मैं आप लोग को क्या बताई हूँ, ज़बर ज़ेर पेश वगैरह तो लिखा नहीं जाता है, बस ज़ेर को मिटा दीजिए। तो ते के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जुड़कर ये हो गया ते। तो खा ते, तुम खाते, और उसके बाद से हो। हो तो लिखना आसान है, हे से ह होता है और उसमें वाव मतलब ऊपर पेश जोड़कर वाव जोड़ देना है तो हो हो जाएगा। देखिए हे से ह, इसके ऊपर पेश और वाव जोड़ देना है, तो जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो हे जो है ना अपना शक्ल चेंज करके इस तरह हो जाएगी और इसमें वाव जोड़ेंगे और ऊपर पेश तो हो, तो तुम खाते हो, तुम खाते हो, कितना आसान है। ये हो गया, इसका भी आप लोग उर्दू में लिख लिए, बहुत ज़्यादा आसान है। हो था तो हे में पेश वाव, हे के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ दिए तो ऊपर तो पेश नहीं ना लिखा जाएगा, तो पेश मन में माना जाता है, तो पेश मन में मान लिया और वाव जोड़ दिए, तो हे में पेश और वाव जुड़कर हो, तो तुम खाते हो, आसान है। अब आगे देखिए, वह लोग समझते हैं, वह लोग या फिर वे लोग, बात एक ही है, यहाँ पर वे लोग भी रहता या फिर वह लोग भी रहता तो भी वह लोग ही पढ़ा जाता। तो वह के लिए देखिए क्या करते हैं, सबसे पहले, सबसे पहला अक्षर वह है, वह को उर्दू में क्या कहते हैं, वाव कहते हैं। वाव से हो, वह हो गया, फिर ह है, ह को उर्दू में हे कहते हैं, ये हो गया वह। लोग लिखना है, लौ को उर्दू में क्या कहते हैं, लाम कहते हैं। और ओ की मात्रा बदल, मात्रा में बदलने के लिए यानी कि लो बनाने के लिए क्या करेंगे, लाम के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ देंगे तो लो हो जाएगा। तो देखिए ये हो गया था लाम, लेकिन लाम के आधे भाग में वाव जोड़ देना है और इसके ऊपर पेश हम लोग लिखेंगे नहीं, मन में मानेंगे। तो लाम के ऊपर पेश और वाव जोड़कर ये हो गया लो। और फिर क्या है, ग, ग को उर्दू में क्या कहते हैं, गाफ कहते हैं। बस यहाँ पर गाफ ले जाकर चिपका दीजिए, तो वह लोग, वह लोग कितना आसानी से लिख लिए। अब उसके बाद से क्या है, समझते, समझते ये जो लिखना है ना ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, ज़रा आप लोग दिमाग लगाइए किस तरह से उर्दू में लिखा जाएगा। देखिए सबसे पहला अक्षर है सौ, सौ को उर्दू में कहते हैं सीन, लिख दीजिए। सीन का आधा भाग मैं लिखी हूँ, इसलिए लिखी हूँ क्योंकि मीम भी जोड़ना है ना, माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, मीम कहते हैं, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो मीम भी जोड़ दीजिए, मीम हो गया, स म। और फिर झ, झ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो झ को उर्दू में जिस तरह जिम से ज, जे से ज होता है और जे से द, उसी तरह उर्दू में जिम से ज और जिम में एच यानी कि हे जोड़ देते हैं तो झ होता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह होता है ना, जिम में एच जोड़ देते हैं यानी कि ये हे जोड़ देते हैं, ये हे, तो ये दोनों मिलकर इस तरह झ हो जाता है, इस तरह होता है ना, इस तरह झ लिखा जाता है। तो अब इसी झ को, ये झ जो है ना ये उर्दू में इस तरह झ लिखा जाता है। अब इसी झ को इसमें जोड़ देना है क्योंकि सौ म हो गया है और झ ये वाला जो झ है इसको उर्दू में इस तरह लिखा जाता है। अब इस झ को यहाँ पर ले जाकर चिपकाना है, तो कैसे चिपकाएंगे, इसको उठाकर जब यहाँ पर ले जाकर चिपकाएंगे तो इसी तरह ना दिखाई देगा। देखिए झ जो है बिल्कुल हूबहू उसी, उसी तरह यहाँ पर ले जाकर चिपका दी, तो इसी तरह तो दिख रहा है झ, तो स म झ हो गया, स म झ हो गया। और उसके बाद से लास्ट में क्या है, ते है, त को उर्दू में ते कहते हैं, ठीक है। इसी के आधे भाग में ते जोड़ दीजिए, ते से तो ता हो गया, लेकिन यहाँ पर एक ही मात्रा है ते में, ठीक है, ते है। तो क्या करेंगे आप लोग, त में एक ही मात्रा है तो मैं आप लोगों को बताई एक ही मात्रा में बदलने के लिए नीचे ज़ेर लगाकर बड़ी ये जोड़ दीजिए, तो ते के नीचे ज़ेर तो हम लोग मन में मानेंगे, बस ये बड़ी ये ले जाकर जोड़ देना है। तो देखिए स म झ और ते के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़कर ते, तो समझते, वह लोग समझते, यहाँ तक हो गया। उसके बाद से हैं, तो यहाँ पर देखिए हे से ह होता है, ठीक है, और ऐ की मात्रा में बदलने के लिए यानी कि है बनाने के लिए हे के ऊपर ज़बर लगाकर बड़ी ये जोड़ देंगे, तो नॉर्मली हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, है। लेकिन यहाँ पर क्या है, ऊपर बिंदु वाला ना है, इसको ज़रा मैं तोड़कर आप लोगों को समझाती हूँ। यहाँ पर समझिए इस है को कैसे लिखा जाएगा। पहले कौन सा अक्षर है, ह है, ह को उर्दू में कहते हैं हे, ठीक है, हे से तो ह हो गया, है यानी कि ऐ की मात्रा में बदलने के लिए हम हे के ऊपर ज़बर लगाकर वाव जो बड़ी ये जोड़ दिए तो ये हो जाएगा है। लेकिन देखिए यहाँ पर बिंदु वाला न भी है ना, तो बिंदु वाले न के लिए हम लोग उर्दू में नून गुन्ना का यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर प्लस में आप लोगों को नून गुन्ना भी जोड़ना होगा, ठीक है। अब इन तीनों को जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, है बनेगा। तो आप लोग जानते हैं ह जब किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है तो अपना शकल चेंज कर लेती है और इस तरह अपना शकल बना लेती है, इस तरह, है ना। अब हे के ऊपर क्या है, ज़बर है, लेकिन हम लोग लिखेंगे नहीं। और उसके बाद से ये जो बड़ी ये है ये भी किसी दूसरे अक्षर में जुड़ती है और अपना शक्ल चेंज करके ऐसे बना लेती है। तो हे के ऊपर ज़बर और बड़ी ये जुड़कर ये हो गया है, लेकिन नून गुन्ना भी तो जोड़ना पड़ेगा ना ऊपर वाले बिंदु वाले नौ के लिए, तो ये नून गुन्ना को भी ले जाकर इसमें चिपका दीजिए, तो ये हो गया है। ये देखिए ये वाला सिर्फ है था, इसमें नून गुन्ना मतलब यहाँ पर बिंदु वाला न नहीं, बिंदु वाला न नहीं था, तो इसको नॉर्मली हे के ऊपर ज़बर लगाकर बड़ी ये जोड़ दिए थे तो ये है हो गया था। लेकिन यहाँ पर जो है है ना, ये वाले है से ये बिल्कुल अलग है, क्योंकि इसके ऊपर क्या है, बिंदु वाला न है, इसको पढ़ा जाएगा है और इसको पढ़ा जाएगा है, ठीक है, क्योंकि बिंदु वाला न है। तो हे के ऊपर ज़बर लगाकर बड़ी ये जोड़ तो दिए, लेकिन साथ में नून गुन्ना भी लगा दिए, तो ये वाला जो है है ना, इस तरह लिखा जाएगा। अब इसी को उठाकर यहाँ पर लिख दीजिए, तो देखिए मैं लिख देती हूँ ऐसे, ये हो गया है, ठीक है। तो वह लोग समझते हैं, कितना आसानी से ये भी लिखा गया, कितना आसान है, ठीक है। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं, ये समझ में आ गया होगा, इसको मैं मिटा देती हूँ और फिर मैं आप लोगों को लास्ट में होमवर्क भी दूंगी, मतलब उर्दू में लिखा हुआ, ये तो हिंदी में लिखकर मैं उर्दू में लिखना समझा रही हूँ ना, लेकिन मैं उर्दू में लिखा हुआ आप लोगों को दूंगी और आप लोगों को हिंदी में लिखकर कमेंट में बताना है क्या लिखा गया है। लेकिन फिलहाल अभी यहाँ पर समझ लीजिए। तब हम लोग Gyapan Academy से पढ़ते हैं, बहुत ही अच्छा सेंटेंस है, बहुत ही अच्छा जुमला है। अगर इसको उर्दू में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहला शब्द क्या है, हम लोग। तो ह को उर्दू में क्या कहते हैं, हे कहते हैं, और इसमें क्या जोड़ना है, म जोड़ना है, यानी कि मीम। तो एक साथ दोनों लिख दीजिए। देखिए ये हे से ह और मीम से म, हम हो गया। थोड़ा दूर ही मैं लिख रही हूँ क्योंकि इतना लंबा ये सेंटेंस हो जाए तो इस उर्दू में लिखने के लिए भी तो लंबा जगह चाहिए ना। तो हम हो गया, हे से ह और मीम से माँ, हम हो गया। उसके बाद से क्या है, लोग, लाम से ला होता है और लाम के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ देंगे तो लो हो जाएगा। तो लाम के ऊपर तो पेश है, वाव जोड़ दिए, पेश तो मन में मानना है ना, तो लाम के ऊपर पेश और वाव लगा दिए तो लो हो गया, और गाफ से ग, ये गाफ यहाँ पर लिख दिए ग, तो हम लोग हो गया, हम लोग हो गया। अब उसके बाद से ज्ञापन है। ज्ञापन को उर्दू में क्या लिखते हैं, किस तरह लिखते हैं, बहुत ही मतलब उल्टा सीधा नाम दिख रहा है, ज्ञापन कैसे लिखेंगे, लेकिन है बहुत ज़्यादा आसान। ज्ञापन, ज्ञा को उर्दू में क्या कहते हैं, ज्ञा को देखिए इसमें ग भी है और य भी है, आप लोग खुद पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। ज्ञ, ज्ञापन, ज्ञापन यानी कि गाफ भी है और ये भी है, ग भी है और य भी है, ठीक है। इसके लिए क्या करना होगा, इसमें दो अक्षर दिखाई दे रहा है, एक ग और एक य। तो सोचिए सबसे पहले ग, ग अक्षर आ रहा है ना, ग पढ़ा जा रहा है ज्ञा, तो ग को उर्दू में क्या कहते हैं, ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, तो गाफ का आधा भाग लिख दीजिए। और उसके बाद से क्या है, गया यानी कि या, या आ रहा है, या को उर्दू में क्या कहते हैं, ये कहते हैं, तो यहाँ पर ये का आधा भाग जोड़ दीजिए। ये से तो या हो गया, लेकिन क्या है, या है, गया, या करने के लिए इसी में अलिफ जोड़ दीजिए तो गया हो गया, गया हो गया। उसके बाद से क्या है, प, प को उर्दू में कहते हैं पे, ठीक है, ये हो गया पे। और उसके बाद से नौ, नौ को उर्दू में कहते हैं नून, तो प में नौ जोड़ दिए तो पन, तो गयापन, गयापन हो गया ना, ग या पन, गयापन, ठीक है, ज्ञापन हो गया। उसके बाद से क्या है यहाँ पर एकेडमी, उल्टा पुल्टा नाम है लेकिन मतलब टेढ़ा नाम है, उल्टा पुल्टा नहीं टेढ़ा नाम है, और इसी को उर्दू में लिखने में और भी ज़्यादा मज़ा आता है। एकेडमी को कैसे लिखेंगे, ए कैसे लिखा जाता है मैं आप लोग को बताई हूँ। अलिफ के नीचे सिर्फ जेर ज़ेर जोड़ दिया जाता है तो वो एक ही मात्रा में बदल जाता है। तो अलिफ तो लिखेंगे लेकिन नीचे ज़ेर नहीं लिखेंगे क्योंकि ज़बर ज़ेर पेश वगैरह नहीं लिखा जाता है, बस मान लेंगे कि अलिफ के नीचे क्या है, ज़ेर है, तो ये हो गया ए, ठीक है। उसके बाद से के, क को उर्दू में काफ कहा जाता है, काफ तो लिख दिया लेकिन यहाँ पर क्या है, के, ए की मात्रा है, ए की मात्रा में बदलने के लिए हम लोग क्या करते हैं, नीचे ज़ेर लगाकर बड़ी ए जोड़ देते हैं। तो काफ के नीचे ज़ेर तो मान लेंगे, बस बड़ी ए अपना शक्ल चेंज करके इसी काफ में जुड़ जाएगी, ठीक है। तो काफ के नीचे ज़ेर और बड़ी ए जुड़कर ये हो गया के, तो ए के। और उसके बाद से ड है, ड को उर्दू में क्या कहते हैं, डाल कहते हैं, इसी में जोड़ दीजिए, ये हो गया डाल से ड, तो ए के ड, ए के ड हो गया है। और बस आप लोगों को मी लिखना है। माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, और मी बनाने के लिए देखिए मी में बड़ी वाली ई की मात्रा है ना, तो बड़ी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए उस अक्षर के नीचे ज़ेर और उसमें छोटी ये जोड़ देते हैं। तो ज़ेर तो मन में ही मानेंगे, बस छोटी ये जोड़ दिए मीम में, तो मीम के नीचे ज़ेर और छोटी ये जोड़ कर ये हो गया मी। तो हम लोग Gyapan Academy, देखिए एकेडमी भी लिखा गया, ए के ड मी, एकेडमी, ये एकेडमी हो गया, ये ज्ञापन हो गया, Gyapan Academy. कितना आसान है लिखना। तो हम लोग Gyapan Academy से है। सौ को उर्दू में क्या कहते हैं, सीन कहते हैं, और ए की मात्रा में बदलने के लिए नीचे ज़ेर लगाकर बड़ी ए जोड़ देते हैं। तो सीन के नीचे तो ज़ेर मान ही लेंगे मन में, बस बड़ी ए ले जाकर ऐसे जोड़ दीजिए। तो सीन के नीचे ज़ेर और बड़ी ए जुड़कर से हो गया। और पढ़ते, पढ़ते तो यहाँ पर पढ़ता मैं बताई थी, तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर से हम लोग प है, प का आधा भाग उठा लीजिए और ढ है ना, ढ में आप लोगों को बताइए इस तरह लिखा जाता है ढ, तो इसी में क्या कीजिए, ढ बना दीजिए, तो ये हो गया ढ। और उसके बाद से क्या है, ते, इसी में ते आधा जोड़ दीजिए और ते, ते से तो त हो गया, लेकिन एक ही मात्रा में बदलने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसी ते के नीचे ज़ेर लगाकर बड़ी ए जोड़ देंगे। तो ते तो मन में ही मानना है, ते के नीचे ज़ेर है, बस इसमें बड़ी ए जोड़ दीजिए। तो देखिए प ढ ते, ते के नीचे ज़ेर और बड़ी ए जोड़कर ते, तो पढ़ते। और उसके बाद से हैं, ये वाला कौन सा वाला है है तो ऊपर बिंदु वाला न है, यानी कि ये वाला और ये वाला है बिल्कुल समान है, यानी कि इसी तरह है लिखा जाएगा। तो इसको मैं मिटा देती हूँ और इसी के ठीक बगल में यहाँ पर लिख दे रही हूँ, जगह नहीं है फिर भी, ठीक है ना, है। तो ये हो गया है, इस तरह उर्दू में लिखा जाएगा, ठीक है। नॉर्मली जो ये वाला है है ना, वही वाला ये भी है, है, तो जिस तरह ये है लिखा गया उसी तरह ये भी है लिखा जाएगा, है ना। तो देखिए हम लोग Gyapan Academy से पढ़ते हैं, तो हम लोग Gyapan Academy से पढ़ते हैं, आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सलीमा अपने भाई को समझाती है। अब देखिए इस जुमले में सबसे पहला शब्द है सलीमा। सलीमा को लिखिए सबसे पहले उर्दू में। स है, स को सीन कहते हैं, लिख दीजिए यहाँ पर, सीन से स हो गया। ली है, ल को उर्दू में लाम कहते हैं और यहाँ पर ली है ना, बड़ी वाली ई की मात्रा, तो नीचे ज़ेर लगाकर छोटी ए जोड़ देंगे, जोड़ देंगे आप लोग तो बड़ी ई की मात्रा में बदल जाएगी, यानी कि ली हो जाएगी। तो देखिए इसी में लाम जोड़ दिए और लाम के नीचे ज़ेर, और ये हो गया छोटी, अपना शक्ल चेंज करके जुड़ गई लाम में, तो लाम के नीचे ज़ेर मान लिए, मन में मानना है, और ये छोटी है तो ये हो गया ली, बड़ी वाली ली। और माँ, माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, मीम, ये हो गया मीम और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, ये हो गया सलीमा, ठीक है। क्वालिटी आप लोग बढ़ा लीजिएगा ताकि साफ दिखाई दे, 480 पिक्सल नहीं तो 720 पिक्सल में कर कर देखिएगा, या फिर आप लोग जूम भी कर सकते हैं, जूम करके देख सकते हैं कि जैसे मैं लिख रही हूँ ना वहाँ पर आप लोग जूम कर लीजिएगा ताकि एकदम साफ और बड़ा बड़ा दिखाई दे, ठीक है। तो सलीमा हो गया। अपने, अ को उर्दू में क्या कहते हैं, अलिफ कहते हैं, अलिफ से अ होता है ना, तो अ को उर्दू में अलिफ लिख दी मैं। उसके बाद से प, प को उर्दू में पे कहते हैं, पे का आधा भाग लिख दीजिए यहाँ पर, क्योंकि जोड़ना है ना, नौ जोड़ना है, ने है तो नौ को उर्दू में नून कहते हैं, ठीक है, नून जोड़ दिए। और ने बनाने के लिए एक ही मात्रा में बदलने के लिए इस नून के नीचे ज़ेर लगाकर बड़ी जोड़ना होगा, तो ज़ेर तो मन में, में ही मान लेंगे, बस बड़ी ये जोड़ दीजिए। तो नून के नीचे ज़ेर और बड़ी ये जोड़कर ये हो गया ने, तो अपने, अलिफ से अ, पे से प, नून के नीचे ज़ेर और बड़ी जुड़कर ने, तो अपने, अपने हो गया। भाई, भ को क्या कहते हैं उर्दू में, जिस तरह बी से ब, बी एच से ब, उसी तरह उर्दू में बे से ब और बे एच से भ, ये पढ़ा जाता है भ, और लिखा भी इसी तरह जाता है भ। और इसी भ में अलिफ जोड़ दीजिए तो भा हो गया। और ई देखिए, ई बड़ी वाली ई है ना, तो नॉर्मली आप लोग जानते हैं कि अलिफ से अ होता है और इसके नीचे ज़ेर लगाकर छोटी ए जोड़ दिया जाता है, तो ये बड़ी वाली ई पढ़ा जाता है, इसको बड़ी वाली ई पढ़ते हैं, इसको क्या पढ़ जाएगा, बड़ी वाली ई। लेकिन मैं आप लोगों को ये भी बता चुकी हूँ कि हमजा से भी अ होता है और हमजा के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें भी अगर छोटी ए जोड़ दे तो इसको भी बड़ी वाली ई पढ़ा जाता है। यानी कि यहाँ पर जो बड़ी वाली ई है इसके लिए हम ये वाले ई का नहीं बल्कि ये वाले ई का यूज़ करेंगे, ठीक है। देखिए कैसे हमजा के नीचे ज़ेर लगाकर इसमें ये जोड़ेंगे तो पता है ये कैसे जुड़ जाएगी, ऐसे।
देखिए देखिए हमज़ा के नीचे ज़ेर प्लस इसमें छोटी ये जोड़ेंगे तो ये जो ये है ना इस तरह हो जाएगी, और ये जो हमज़ा जो है ये छोटा होकर यहाँ पर ऐसे आ जाएगा। तो हमज़ा के नीचे ज़ेर और छोटी ये जुड़कर ई, तो भा हमज़ा के नीचे ज़ेर और छोटी ये जुड़कर ई, तो ये हो गया भा ई। क्या हो गया? भा ई, भाई। ठीक है, यहाँ पर अलिफ के नीचे ज़ेर लगाकर, क्योंकि इसलिए नहीं होगा ना, देखिए बता भी दे रही हूँ क्यों, क्योंकि पहले से भे में अलिफ जुड़कर भा है, ठीक है, और इसके नीचे अलिफ लगाकर ये जोड़ देंगे तो ये कैसा लगेगा आप ही लोग बताइए। देखने में दो एक जगह तो एक जगह दो अलिफ हो जा रहा है, ऐसा तो कोई कभी होगा नहीं, ये गलत हो जाएगा। इसीलिए हमज़ा यहाँ पर लगाया गया है और हमज़ा के नीचे ज़ेर लगाकर और छोटी ये जोड़ दिया गया है, मतलब ये वाले ई का यूज़ किया गया है, इसीलिए ये हो जाएगा भाई। ठीक है, इस तरह लिखा जाएगा भाई। और उसके बाद से क्या है, सलीमा अपने भाई को, को तो लिखना आसान है, काफ से क होता है और काफ के ऊपर पेश लगाकर वाव जोड़ दिए तो ये हो गया को। ज़रा मैं इसको अच्छा से लिख दूँ, देखिए ये काफ हो गया, ऊपर पेश तो लिखना नहीं है, मन में मानना है, बस इसमें वाव जोड़ दीजिए तो ये हो गया को। और समझाती, समझाती यहाँ पर समझते था ना, चलिए समझाती मैं, देखिए सीन से सौ और इसी में मीम जोड़ दीजिए मौ, और झा है, झ इस तरह लिखा जाता है, इसी को लाकर यहाँ पर जोड़ दीजिए, झ हो गया। लेकिन यहाँ पर क्या है झा, तो इसमें अलिफ जोड़ दीजिए, झ में झा हो जाएगा। और ती, तो को उर्दू में ते कहते हैं, और ती बनाने के लिए ते के नीचे ज़ेर और छोटी ये जोड़ना है, ज़ेर तो मन में ही मान लेंगे, छोटी ये जोड़ दीजिए, ते के नीचे ज़ेर और छोटी ये जोड़कर ती, तो समझाती, समझाती। और है, देखिए ऊपर बिंदु वाला न तो नहीं ना है, नहीं है, इस नॉर्मली है है तो हे से ह होता है, प्लस इसमें ऐ की मात्रा में बदलने के लिए इसमें बड़ी ये जोड़ देंगे ज़बर लगाकर, हे के ऊपर ज़बर और बड़ी जो बड़ी ये लगाकर इसको है बना सकते हैं। तो कैसे बनता है ये है, नॉर्मली यहाँ पर हम लोग लिखे थे ना, ये वाला जो है अपना शक्ल चेंज करके ऐसे हो जाएगा और इसमें बड़ी आकर जुड़ जाएगा, यानी कि ये जो है है इस तरह लिखा जाता है। यहाँ पर पहले से मैं लिखी भी हूँ तो उसी तरह है ये जो है नॉर्मली इसी तरह है लिखा जाएगा। क्यों इस तरह लिखा गया? क्योंकि ऊपर बिंदु वाला न नहीं था, अगर ऊपर बिंदु वाला इस तरह न रहता तो है इस तरह लिखा जाता, इस तरह लिखा जाता। ठीक है, तो यहाँ पर नॉर्मली है था, ऊपर बिंदु वाला न नहीं था। ठीक है, तो ये हो गया। उर्दू में इसको भी लिख लिए, सलीमा अपने भाई को समझाती है, कितना आसान है ये भी। अब देखिए साजिद नाराज़ रहता है, साजिद नाराज़ रहता है, सीन में अलिफ जुड़कर सा बना दीजिए, डायरेक्ट दिख जा रहा है, सा हो जाएगा। उसके बाद से जी है, देखिए जौ को उर्दू में क्या कहते हैं, जिम कहते हैं, और यहाँ पर क्या है जी, और वो भी नहीं तो इसमें ई की जो मात्रा है वो छोटी वाली ई की मात्रा है, और छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए हम नॉर्मली सिर्फ ज़ेर लगा देते हैं। तो जिम है, जिम का आधा भाग, तो जिम से जो इसको छोटी वाली ई की मात्रा में बदलने के लिए जिम के नीचे सिर्फ ज़ेर लगा देंगे तो ई की मात्रा में बदल जाएगा। तो ज़ेर तो लिखना नहीं है, मन में ही मानना है ना, तो मन में मान लीजिए कि जिम के नीचे क्या है, ज़ेर है, तो जी हो गया। और द है, द को उर्दू में दाल कहते हैं, तो देखिए साजिद, ये क्या हो गया, साजिद लिखा गया। उसके बाद से नाराज़, नून में अलिफ जुड़कर ना और रे में अलिफ जुड़कर रा, नारा हो गया। और ज़ को उर्दू में क्या कहते हैं, ज़्वाद कहते हैं, तो ये हो गया नाराज़। और उसके बाद से रहता, रे से र और हे से ह होता है, हे अपना शकल इस तरह बनाता है, और ते तो आप लोग जानते ही हैं ते आधा भाग जो है ना, ते का आधा भाग इस तरह आ जाएगा, ते से त, लेकिन यहाँ पर क्या है, ता है, ते में अलिफ जोड़ दीजिए। अच्छा से ज़रा मैं लिख दूँ, देखिए रे से रा हो गया और ह है ना, तो ह अपना शकल चेंज करके ऐसे बन जाएगा, ठीक है। ह और इसी में ता है तो ते का आधा भाग जोड़ दीजिए और इसमें अलिफ जोड़ दीजिए, ता हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया ता, तो रहता और है, देखिए ऊपर बिंदु वाला है तो नहीं ना है, नहीं है, नॉर्मली है है, तो इसके लिए ये वाले है का यूज़ करेंगे। याद रखिएगा अगर नॉर्मल इस तरह है है तो इसके लिए उर्दू में इस तरह है लिखा जाता है, और अगर ऊपर बिंदु वाला इस तरह है है, ऊपर बिंदु वाला ये ना है, ठीक है, तो इसके लिए आप लोग उर्दू में इस तरह लिखेंगे, ठीक है। ये है और ये है में अंतर है, इसको पढ़ा जाएगा है और इसको पढ़ा जाएगा है, ठीक है। अब देखिए महमूद खुश रहता है, ये भी लिखना आसान है, म है और ह है, महमूद, तो मीम से म, हे से ह और फिर मीम से म, लेकिन यहाँ पर मुँह देखिए मीम से म और हे से ह, ये हो गया मह। एक बार ज़रा मैं डीपली बता दूँ, नहीं तो आप लोग को समझ में नहीं आएगा, तो फिर आप लोग हमको ही बोलेंगे। देखिए मीम से म होता है, मीम यहाँ पर लिख दिए, ठीक है, और उसके बाद से ह, ह को उर्दू में हे कहते हैं ना, इस तरह हे लिखा जाता है, तो इसका आधा भाग यहाँ पर ले जाकर जोड़ेंगे तो इसी तरह ना होगा, तो हे से ह, म ह हो गया। और फिर यहाँ पर क्या है, मुँह, तो माँ को उर्दू में कहते हैं मीम, मीम से तो माँ हो गया, लेकिन यहाँ पर क्या है, मुँह है, ऊ की मात्रा है माँ में, और वो भी नहीं तो बड़ा वाला ऊ की मात्रा है, तो बड़ा वाला ऊ की मात्रा में बदलने के लिए मीम के ऊपर पेश लगाकर इसमें वाव जोड़ देंगे, मीम के ऊपर तो पेश मन में ही मान लेंगे, बस वाव जोड़ दिए, तो ये हो गया महमू। और the, the को उर्दू में क्या कहते हैं, दाल कहते हैं, तो ये हो गया महमूद। और उसके बाद से खुश लिखना तो आसान है, ख को उर्दू में खे कहते हैं, और खू है ना यहाँ पर, तो खे के ऊपर पेश और इसमें वाव जोड़ दीजिए, खू हो गया। और श, श को उर्दू में शीन कहते हैं, वो भी नहीं तो बड़ी वाली शीन, क्योंकि यहाँ पर तलाब श है, तो ये हो गया खुश, ठीक है। रहता, जिस तरह नॉर्मली यहाँ पर रहता लिखा गया उसी तरह यहाँ पर भी रहता आप लोग लिख देंगे, और उसके बाद से है, ये वाला है, आसान है। महमूद खुश रहता है, कितना ज़्यादा आसान है। नॉर्मली सात सेंटेंस मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिखी थी। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि किस तरह उर्दू में सेंटेंस यानी कि जुमले को लिखा जाता है। बोलते बोलते मेरा गला सूख गया। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा और मेरा जो मेहनत है वो सफल हुआ होगा, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। और उसके बाद से मैं बोर्ड मिटाकर आप लोगों को होमवर्क देती हूँ। वो क्या होमवर्क है मैं आप लोगों को बताती हूँ, पहले ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब यहाँ पर आइए, ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो मैं आप लोगों के लिए होमवर्क दी हूँ ना, पहले ये जो पहला आप बोल सकते हैं उर्दू में लिखा हुआ सेंटेंस है, इसको मैं हिंदी में लिखकर आप लोग को बता देती हूँ कि कैसे अगर उर्दू में भी कहीं सेंटेंस लिखा हुआ है तो आप लोग कैसे पढ़ेंगे और हिंदी में कैसे उसको कन्वर्ट करेंगे, कैसे लिखेंगे। और उसके साथ साथ इस एक को ही मैं आप लोग को बताऊँगी, बाकी ये जो दोनों है ना, ये पहला हो गया जुमला और ये दूसरा, ये दोनों आप लोग खुद कमेंट में लिख कर बताएंगे कि क्या लिखा गया है। सबसे पहले समझिए कि कैसे पढ़ना है आप लोग को और कैसे समझना है कि उर्दू में क्या लिखा गया है। ये सेंटेंस पर ध्यान दीजिए, वाव, वाव से वाह होता है और हे से हा होता है, इससे तो साफ पता चल रहा है कि ये वह लिखा गया है, तो यहाँ पर लिख दीजिए वह, ठीक है।
उसके बाद से ये क्या है, स्वाद से सौ होता है और इसमें देखिए बे है और हे है, बे से ब और हे से ह। तो दिमाग लगाइए, अपना सेंस यहाँ पर यूज़ कीजिए। किसी भी उर्दू के सेंटेंस को पढ़ने के लिए या फिर किसी भी शब्द को पढ़ने के लिए, लफ्ज़ को पढ़ने के लिए सेंस यूज़ किया जाता है। स्वाद से सौ, बे से ब और हे से ह। सबह तो पढ़ाएगा नहीं, सिबह भी नहीं पढ़ाएगा, क्या पढ़ा जाएगा, सुबह पढ़ा जाएगा। यानी कि ये क्या लिखा गया है, सुबह लिखा गया है, ठीक है, सुबह। स्वाद के ऊपर पेश है तो सु हो गया है, बे से ब और हे से ह, तो सुबह, ठीक है। तो वह सुबह। और देखिए अलिफ से अ होता है, ये है ठ, टे में मिलाकर ठ और ते में अलिफ जुड़कर ता। तो सेंस लगाइए, अठता तो होगा नहीं, इठता भी नहीं होगा, क्या होगा, उठता। यानी कि अलिफ के ऊपर क्या है, पेश है, अलिफ के ऊपर पेश लगा कर ऊ कर दिया गया है और ठ और ता, उठता, ठीक है। तो वह सुबह उठता हो गया। और नॉर्मली ये क्या है, है है, वह सुबह उठता है। देखिए इसी तरह आप लोगों को अपना सेंस यूज़ करना है, दिमाग लगाना है और इस तरह दिमाग लगाकर किसी भी उर्दू के सेंटेंस को पढ़ा जाता है। बस ये आप लोग को दिमाग लगाना है, अपना सेंस यूज़ करना है, तभी आप लोग उर्दू के किसी भी सेंटेंस को, जुमले को आसानी से पढ़ पाएंगे, ठीक है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किस तरह पढ़ना है और किस तरह लिखना है जुमले को उर्दू में। अब इसी तरह इसी सेंस का यूज़ करके, इसी ट्रिक का यूज़ करके आप लोग बताइए कमेंट में पहला और दूसरा ये जो सेंटेंस जुमला उर्दू में लिखा गया है इसको क्या पढ़ा जाएगा, ये मैं क्या लिखी हूँ आप लोग कमेंट में लिखकर बताइए। और जो व्यक्ति सही उत्तर देगा, आप लोग के कमेंट को मैं पढ़ूंगी और जिसने भी सही आंसर बताया उसको Gyapan Academy की तरफ से हार्ट मिलेगा, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को आज के इस वीडियो में जो कुछ भी समझाई समझ में आया होगा। देखिए समझ में आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, अपने छोटे बड़े भाई बहन, जो भी मैं आप लोग को बताई, जो भी उर्दू से मोहब्बत करते हैं, जो भी उर्दू को सीखना चाहते हैं, उर्दू को बढ़ावा देते हैं, उनके पास जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें और उन तक वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।